दोस्तों अगर आप रेलवे की टिकट खुद से बुक करते हैं तो आप लोगोंने नोटिस किया हो कि जिस स्टेंड में आपने जाना है जिस डेट को जाना है उस डेट के नीचे कई बार हमें रीगरेट लिखा हुआ देखने को मिलता है जैसा कि यहाँ पर देखने को मिल रह है và 26 तारीक को भी डेड देखने को मिल रह outright तो आखिर हम डेट का मतलब क्या होता है और क्ःट वाली डेट में सिट बुक कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं क्योंकि देखे यहाँ पर किसी भी तरह का वेटिंग लिस्ट का नंबर नहीं लिखा हुआ है कि कितनी नंबर वेटिंग चल रही है कितनी सीट्स अविलेबल है वो भी नहीं लिखा हुआ आ रहा है तो आखिर इस regret का मतलब क्या है सबसे पहले ये जान लेते हैं लेकिन उससे पहले दोस्तों है कि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलेगा तो देखे दोस्तों regret का मतलब होता है कि जब किसी train में कोई भी seat available ना हो तो वहाँ पर हमें regret लिखा हुआ देखने को मिलता है क्योंकि हर एक train की हर एक coach की अपनी एक limit होती जैसे कि माली जे मैं यहाँ पर अमरिसर हावडा mail में seat book कर रहा हूँ तो माली जे की train में जो waiting ticket book होनी की limit है वो 200 है और जब यह waiting ticket की limit cross हो जाती जानी कि 200 की 200 tickets book हो जाती है वेटिंग लिस्ट में तो उसके बाद regret लिखा हुआ देखने को मिलता है तो इसका कहने का मतलब यह है कि जब waiting quota full हो जाए उसके बाद हमें regret यहाँ पर देखने को मिलेगा अब सबाल आता है कि क्या हम regret लिखी हुई date पर seat book कर सकते हैं या नहीं कर सकते तो वह मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ तो मैं लिखे मैं 25 तारीक को को टिकट बुक करता हूँ जहाँ पर regret लिखा हुआ है जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे कि जैसी मैं पैसेंजर डेटेल डालने की कोशिश करूँगा तो यहाँ पर एक information शो हो रही होगी जिसमें लिखा है no seats available please selected different journey यानि कि इस डेट को कोई भी seat इस train में available नहीं है आप किसी और डेट में try कर सकते हैं तो इसका साफ साफ मतलब है कि जब कभी भी किसी train में regret दिखा हुआ जाए तो आप समझे कि इस train में आप ticket book नहीं कर सकते particular date पर क्योंकि एक भी seat खाली नहीं है उम्मिद करूँ आपको प